Welcome students. तो लास्ट लेक्चर में हमने एक कंडीशन फाइंड की थी जिसके अकॉर्डिंग हमारे पास जो H K that is product होती है हमारे पास सब ग्रुप की, उनको हम चेक कर सकते थे कि वो एक सब ग्रुप बन रहा है या नहीं। तो इस लेक्चर में बहुत ही इम्पोर्टेंट रिजल्ट है कि अगर हम एक जी एक ग्रुप लेते हैं और एच एंड के उनके फाइनाइट सब ग्रुप्स लेते हैं तो क्या होगा कि जो एच के हमारे पास एक सबसेट बनेगा वो एक फाइनाइट सेट होगा। उस फाइनाइट सेट में हमारे पास एलिमेंट्स कितने होंगे, that is the order of H K. Okay, ये सिर्फ तभी हम फाइंड कर सकते हैं अगर एच के फाइनाइट सब ग्रुप्स हैं। अगर इनफाइनाइट दोनों में से एक भी इनफाइनाइट हुआ तो एच के जो है हमारे पास वो एक इनफाइनाइट सबसेट बनेगा। In case when both H and K are finite, then we calculate the order of H and K. तो it is equal to order of H multiply order of K divided by order of H intersection K. इसका जो प्रूफ है उसके हमारे पास टू, दो प्रूफ हैं वो अवेलेबल हैं। एक तो बेसिक प्रूफ है और जो सेकंड प्रूफ है उसमें हम लैग्रेंज थ्योरम से करते हैं, वो आगे करेंगे। तो इसमें हम सिर्फ इसका एक बेसिक प्रूफ से स्टार्टिंग करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एच हमारे पास सब ग्रुप है उसमें मान लेते हैं कि कौन-कौन से एलिमेंट हैं। इसमें मान लेते हैं हम H one, H two up to so on H R, इसके पास इतने डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं। फिर उसी तरह से हम मान लेते हैं के, के में हमारे पास K one, K two up to so on K S distinct elements हैं। अब मान लेते हैं एच इंटरसेक्शन के में हमारे पास एलिमेंट्स हैं से X one, X two up to so on X N. तो सबसे पहले देखिए जो हमारे पास सबसेट बनेगा एच के, हम वो सेट बनाते हैं कि ये सेट कैसा होगा। ये सेट हम कैसे बनाते हैं बाय डेफिनेशन देखिए हमने क्या करना होता है कि एच वन में से एक एलिमेंट लिया, उसको इन सभी एलिमेंट पर हम क्या करते हैं compose, that is H one K one H two K two up to so on H one K S. फिर हम एच टू लेंगे, H two K one H two K two and so on H two K S. इसी तरह से हम एच आर लेंगे, H R K one H R K two and so on H R K S. तो ये हमारे पास इतने हमारे पास ये एलिमेंट्स वो है फाइनाइट सेट बन गया, ठीक है। अब अगर हम इस सेट में काउंट करें कि इस सेट में कितने हमारे पास एलिमेंट्स हैं, तो वैसे हम काउंट करेंगे तो ये कितने एलिमेंट्स होंगे टोटल, हमारे पास आर इंटू एस एलिमेंट्स होंगे जो हमने ये लिखे हुए हैं, ये टोटल कितने एलिमेंट्स हैं आर एस। बट ये पॉसिबिलिटी है कि इनमें से जितने भी ये एलिमेंट्स हैं उनमें रिपीट हों, मतलब कि मान लीजिए ये एलिमेंट हो सकता है इसके इक्वल हो, ये एलिमेंट इसके इक्वल हो। हम ये नहीं कह सकते कि जो हमने ये सेट जनरेट किया है इसमें जो एलिमेंट्स होंगे वो सभी के सभी डिस्टिंक्ट होंगे, इसमें कुछ एलिमेंट्स की रेपिटेशंस भी हो सकती है। यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि जो मैक्सिमम ऑर्डर होगा हमारे पास एच के सेट सबसेट का, वो मैक्सिमम ऑर्डर जो होगा वो आर एस होगा। ये एग्जैक्ट ऑर्डर नहीं आएगा कि इसमें कुछ एलिमेंट जो हैं वो रिपीट हो सकते हैं। तो अब हमने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ये पता करना है कि इसमें कितने एलिमेंट्स हैं वो रिपीट हो रहे हैं। ओके, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं एच के इसमें से, ठीक है, और जो ये एच है वो इनमें से ही हमारे पास कोई होगा और जो ये के है वो इनमें से ही कोई एक है। ओके, अब देखिए स्टेप ध्यान से देखने वाला है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, एच के एलिमेंट है उसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, H X one X one का इनवर्स इंटू के। ये एक्स वन कौन सा है, जो एच इंटरसेक्शन के में है। इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ क्योंकि इनको कंपोज करने के बाद आइडेंटिटी बनेगा, और इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। ओके, अब देखिए इसको हम इस तरह से लिख लेते हैं। ओके, तो ये स्टेप बन जाएगा हमारे पास। अब देखिए एच जो है हमारा वो एच में बिलोंग कर रहा है और एक्स वन इंटरसेक्शन में इसका मतलब एच वन में भी है, तो इसका मतलब जो ये नया एलिमेंट बना वो एच में बिलोंग करेगा और जो ये एक्स वन इनवर्स के एलिमेंट है ये हमारा के में बिलोंग करेगा। ओके, इट मीन्स जो ये एक्स एच, जो ये एच एक्स वन एलिमेंट है हमारा एच में बिलोंग कर रहा है वो कहीं ना कहीं इस सेट में होगा और जो ये एलिमेंट है वो भी हमारा कहीं ना कहीं इसमें होगा। तो इट मीन्स जो हमारे पास ये एलिमेंट अब बनागा X one X one inverse into K, जो ये एलिमेंट है वो श्योरली है कि इसमें होगा एच के में। इसका मतलब देखिए अब मैंने एक एच के एलिमेंट लिया और ये लिया, और जो ये एलिमेंट है वो कहीं ना कहीं ये होगा, और ये दोनों एलिमेंट्स हैं हमारे पास जो है वो इक्वल हैं, दोनों इक्वल हैं। तो इसका मतलब एच के की एक नई रिप्रेजेंटेशन आ गई ये, और ये रिप्रेजेंटेशन जो है वो हमारी इस सेट में पड़ी हुई है। इसका मतलब ये तो इसी तरह से एक एलिमेंट तो हमें पता चलेगा कि ये एक सेम होंगे। अब उसी तरह से एच के को मैं H x two x two का इनवर्स इंटू के लिख सकता हूँ। इट मीन्स इसे भी हम H x two x two inverse into K में लिख सकते हैं। दूसरी सेम रिप्रेजेंटेशन मिल गई हमें कि जो ये एलिमेंट है वो भी इसके इक्वल होगा, क्योंकि ये जो एलिमेंट है वो यहाँ होगा कहीं ना कहीं। ओके, इसी तरह से एच के जो है हमारे पास, हम उसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है, ये भी इसके इक्वल बन रहा है। ऐसे हम कितने एलिमेंट्स लिख सकते हैं जितने इसके इंटरसेक्शन में पड़े हैं, that is x N. Okay, तो इन जनरल में इसे मैं कैसे लिख सकता हूँ कि जो एच के एलिमेंट है इसकी रिप्रेजेंटेशन कैसी हो सकती है, H x iota into x iota inverse into K, where iota हमारा कहाँ से वेरी करेगा, वन टू एन, ठीक है। इसका मतलब ये हमारे पास एक एच एलिमेंट के लिए एन उसके सेम एलिमेंट्स हमें इस सेट में मिल गए। तो इट, तो हम ये कह सकते हैं कि एटलीस्ट एक एच के के लिए हमारे पास एन जो है सेम एलिमेंट्स पड़े हैं, एटलीस्ट कम से कम ये तो पड़ी पड़े हैं हमारे पास, ठीक है। तो अब हमने देखना है क्या इससे ज़्यादा हमें कोई और इस तरह के एलिमेंट मिल सकते हैं जो एच के की रिप्रेजेंटेशन किसी और तरह हम उसको लिख सकें, जो ये एलिमेंट, ठीक है। तो मान लेते हैं अब हम कि अब मान लेते हैं हम कि जो एच के है, मान लेते हैं कि कोई दूसरी तरह इसकी रिप्रेजेंटेशन है H one into K one, okay. तो यहाँ पर देखिए हमारे पास के वन हम both side K one inverse operate करते हैं और यहाँ पर के वन इनवर्स ऑपरेट करेंगे तो हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिलेगा, तो ये बन जाएगा। अब फिर से हम यहाँ पर एच जो है इनवर्स अप्लाई करते हैं, दैट इज़ के के वन इनवर्स। यहाँ पर अगर हम एच इनवर्स अप्लाई करेंगे तो ये आइडेंटिटी बन जाएगा और यहाँ पर हमारे पास एच इनवर्स एच वन बन जाएगा। ओके, तो ये एलिमेंट बना। अब देखिए जो ये एलिमेंट है हमारे पास वो के को बिलोंग करेगा, बट ये किसके इक्वल है, इसके। ये एलिमेंट किसके इक्वल है, एच के। ये देखिए जैसे कि ये एलिमेंट किसको बिलोंग करेगा, के को। H inverse H one element किसको बिलोंग करेगा, एच को। ये एलिमेंट किसके इक्वल है, इसके। इट मीन्स ये बिलोंग कर रहा है एच को। के इनवर्स के में भी है तो एच में भी है। तो यहाँ से क्या इंप्लाइज होगा कि जो के के वन इनवर्स एलिमेंट है हमारा वो बिलोंग कर रहा है एच इंटरसेक्शन के में। इसी तरह से एच इनवर्स एच वन जो एलिमेंट है हमारा वो भी बिलोंग करेगा हमारा एच इंटरसेक्शन के में, क्योंकि दोनों हमारे पास जो है एक सेम एलिमेंट है। तो मान लेते हैं कि एच इनवर्स एच वन जो इक्वल है के के वन इनवर्स के, वो किसी एक्स आयोटा के, मतलब कि जो हमारे पास इंटरसेक्शन वाला सेट है किसी न किसी इस एलिमेंट के इक्वल है। तो यहाँ से हमारे पास इन दोनों से हमारे पास एच वन की वैल्यू आएगी। एच वन की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, एच एक्स आयोटा, ठीक है। और यहाँ से हमारे पास देखिए K K one inverse is equal to X iota, और यहाँ से हमारे पास हमें के वन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हम क्या करते हैं, इस साइड के वन इनवर्स किसके इक्वल हो जाएगा हमारा के इनवर्स एक्स आयोटा के, और जो के वन है हमारे पास वो किसके इक्वल हो जाएगा, बोथ साइड अगर हम इनवर्स अप्लाई करेंगे तो वो X iota inverse into K के इक्वल हो जाएगा। ये देखिए ये हमारे पास आ गया कि एच वन की वैल्यू आ गई और के वन की हमारे पास जो है वो वैल्यू आ गई है। अब हम क्या करते हैं कि एच वन और के वन की जो वैल्यू है वहाँ पर पुटअप करते हैं। यहाँ अब हम पुटअप करते हैं वैल्यूज़ को।
ठीक है, तो देखिए हमारे पास क्या आया था कि जो एच वन की वैल्यू है वो हमारे पास एच एक्स आयोटा आ गई है और के वन की जो वैल्यू है हमारे पास वो x iota inverse into k आ गई है। तो हमने देखिए यहाँ पर वैल्यू पुटअप करते हैं हम, एच के किसके इक्वल हो गया H one that is h x iota, K one क्या है हमारे पास x iota inverse into k. ये देखिए ये तो बिल्कुल ही वैसी रिप्रेजेंटेशन होगी जो हमने फर्स्ट की थी कि हम इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसका मतलब जब भी हम एक एच के एलिमेंट लेते हैं, एक एच के एलिमेंट लेंगे तो उस जैसे बिल्कुल इस सेट में हमें एन सेम एलिमेंट्स मिलेंगे, ठीक, ओके। तो वो सेम एलिमेंट्स कैसे होंगे, इस तरह के, वेयर आयोटा हमारे पास जो है वेरी कर रहा है एन से लेकर वन तक, बिलोंग एक नेचुरल नंबर, ओके। तो इसका मतलब अगर हम एक एच के लेते हैं उस जैसे इस सेट में हमें कितने एलिमेंट्स मिलेंगे, बिल्कुल जो सेम होंगे एन एलिमेंट्स मिलेंगे एक एच के के लिए, ठीक है। अब देखिए इस सेट में अब टोटल हमारे पास कितने एलिमेंट्स हैं, आर एस एलिमेंट्स हैं, ओके। एक एलिमेंट के लिए हमें एन सेम एलिमेंट्स मिल रहे हैं, एक के लिए हमें सेम एलिमेंट्स मिल रहे हैं। तो अब हमने डिस्टिंक्ट फाइंड आउट करने हैं, तो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स कितने होंगे इसमें, तो इसमें हमारे पास डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं जो वो कितने होंगे, सिंपल आर एस को अगर हम एन से डिवाइड कर दें तो वो हमें पता चल जाएगा ना कि उसके पास सिर्फ इतने ही सेम एलिमेंट, अनइक्वल एलिमेंट्स हैं, ओके। बट ये आर हमारे पास क्या है, ऑर्डर ऑफ एच, और एस क्या है हमारे पास, ऑर्डर ऑफ के, और एन क्या है हमारे पास, order of H intersection K, ठीक है। तो देखिए तो ऑर्डर जो है हमारे पास एच के का किसके इक्वल आ गया, order of H multiply order of K divided by order of H intersection K, क्योंकि इसमें मैक्सिमम हमारे पास आर एस है और एक एलिमेंट जो है वो एन टाइम्स रिपीट हो रहा है। जैसे कि मान लेते हैं हम ये एलिमेंट है, इस जैसे इसमें एन एलिमेंट्स पड़े हैं सेम, ठीक है। उसी तरह से ये है, इस जैसे भी एन एलिमेंट्स पड़े हैं, तो कैसे पता चलेगा कि सेम कितने हैं, सॉरी डिस्टिंक्ट कितने हैं। तो टोटल एलिमेंट्स आर एस हैं, उनको अगर हम एन से डिवाइड कर दें तो पता चल जाएगा कि इसके पास सिर्फ इतने ही डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं। तो ये जो है हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा।
अगर आपको प्रूफ अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। और जितनी भी हमारी प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में आपको प्रोवाइड हो जाएगा।